हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त चंदन सिंह फिर से आज एक बार नई वीडियो के साथ आपके अपने फेवरेट चैनल CS technical पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि अभी केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन का टाइम शुरू होने वाला है। तो जो पेरेंट्स अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय में कराना चाहते हैं तो उनको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है, जो कि आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सबको बताऊँगा। वैसे मैं पिछले कई वीडियोस से केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन को लेकर के लगातार कुछ ना कुछ अपडेट आप लोगों को दे रहा हूँ और बता रहा हूँ कि फॉर्म भरते टाइम क्या-क्या सावधानियाँ रखनी है और साथ ही साथ आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए जो कि एडमिशन के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। और भी जो केंद्रीय विद्यालय ने अपने गाइडलाइन में बता रखा है एडमिशन को लेकर के, वो सब मैं अपने वीडियोस के माध्यम से आप सब तक पहुँचा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं बोलना चाहूँगा कि अगर आप अपने बच्चे के केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन कराना चाहते हैं तो केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड सभी तरह की जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको सभी जानकारी अपने चैनल के माध्यम से आप तक पहुँचाऊँगा। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं आज के वीडियो के बारे में। तो जैसा कि पता है आप लोगों की केंद्रीय विद्यालय में अभी एडमिशन का टाइम शुरू हो रहा है, तो कुछ बातें हैं जो कि आप सबको पता होनी बहुत ज़रूरी है। जैसे कि केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए फॉर्म कब भरे जाते हैं, कितनी होनी चाहिए बच्चे की उम्र, कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए, और उसके बाद एक साथ कितने स्कूलों में आप अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और कितने रुपए का आता है एडमिशन फॉर्म, और स्कूल ने कितना डिस्टेंस एक तय किया है कम से कम होना चाहिए आपको केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन को लेकर के। और जो एक आखिरी पॉइंट है वो ये है कि क्या एडमिशन के लिए कोई टेस्ट देना पड़ता है, यानी कि फर्स्ट क्लास में एडमिशन के लिए टेस्ट देना पड़ता है। ये सारी बातें आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो चलिए अब मैं आपको एक एक पॉइंट को आपको क्लियर करके बताता हूं। तो जो सबसे पहला मैंने पॉइंट बताया था आपको कि कब भरे जाते हैं फॉर्म, तो देखिए यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय संगठन की एक ये बहुत ही अच्छी बात है कि वो एडमिशन से पहले वो अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी करके बताते हैं कि इतने तारीख से लेकर के इतने तारीख तक ऑनलाइन एडमिशन के लिए फॉर्म भरे जाएंगे, और साथ ही साथ लोकल न्यूज़पेपर में भी नोटिस निकाल करके वो बताते हैं कि इतने तारीख से लेकर के इतने तारीख के बीच में ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म भरे जाएंगे। तो इसलिए आप सबको आसानी से पता चल जाएगा कि केंद्रीय विद्यालय में जो एडमिशन के लिए फॉर्म भरे जाने हैं वो कब से कब भरे जाएंगे। तो यहाँ पर मैं एक और आपको बात बता दूं कि जो क्लास फर्स्ट का जो होता है, जो एडमिशन होते हैं वो लॉटरी के थ्रू होते हैं, लेकिन उसके अलावा जो बाकी क्लासेस के एडमिशन होते हैं वो स्कूल में क्लास वाइज वैकेंसी होने के बाद स्कूल अपने नोटिस बोर्ड पर नोटिस निकाल करके या अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी करके बताता है कि इस क्लास में इतनी वैकेंसीज खाली है, तब वहाँ पर आप अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर स्कूल में वैकेंसीज नहीं होंगी तो स्कूल वहाँ पर नोटिस जारी नहीं करेगा और नहीं बताएगा कि इस क्लास में वैकेंसीज हैं। अगर अगर नोटिस जारी नहीं करता है तो आप समझिए कि वहाँ पर वैकेंसीज नहीं है।
इसके अलावा मैं एक और बात बता दूँ कि जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ है उसमें डायरेक्ट एडमिशन नहीं होते हैं। जो क्लास इलेवेंथ का एडमिशन होता है वो होता है टेंथ का जब रिजल्ट आउट हो जाता है उसके बाद जो है इलेवेंथ क्लास में एडमिशन होते हैं, उससे पहले नहीं होते हैं। और उसके साथ साथ मैं अपने चैनल के थ्रू भी वीडियो अपलोड करके आप सबको मैं बता दूंगा कि कब से कब तक एडमिशन के फॉर्म हैं जो भरे जाएंगे। जो दूसरा पॉइंट था कि कितनी होनी चाहिए बच्चों की उम्र, तो मैं आपको बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय में क्लास फर्स्ट में एडमिशन के लिए कम से कम पाँच साल उम्र होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा सात साल होनी चाहिए। याद रहे कि ना तो पाँच साल से कम चलेगा और ना ही पाँच साल से ज़्यादा चलेगा, यानी एक भी दिन कम या ज़्यादा होंगे तो आप अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय स्कूल में नहीं करवा सकते हैं। जो तीसरा पॉइंट है वो ये है कि एक साथ कितने स्कूल में आप अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये बहुत से लोगों को नहीं पता है, तो इसको मैं बताता हूँ, क्योंकि पिछले साल भी कई पेरेंट्स ऐसे थे जिन्होंने मुझे बाद में कमेंट करके पूछा कि सर कितने स्कूल में एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, हमने तो एक ही स्कूल में अप्लाई किया है। तो ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे के एडमिशन के लिए एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन स्कूलों में आप अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपके घर के आसपास में केंद्रीय विद्यालय स्कूल हैं तो आप तीन तीन स्कूलों में अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि तीन ही में कर सकते हैं, आप चाहें तो एक में भी कर सकते हैं, दो में भी कर सकते हैं। लेकिन आपको तीन स्कूल में अप्लाई करने का फ़ायदा ये होगा कि आपको वहाँ पे पता होगा कि किस स्कूल में कितनी वैकेंसीज़ हैं, यानी कितने सीट्स अवेलेबल हैं। क्योंकि किसी स्कूल में क्या होता है कि आ, क्लास फर्स्ट में सेक्शन जो होते हैं दो ही होते हैं, किसी में तीन होते हैं, किसी में चार होते हैं। तो जाहिर सी बात है जहाँ पर सेक्शन ज़्यादा होंगे वहाँ पर एडमिशन होने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो उससे आपको ये फ़ायदा मिल सकता है तीन तीन स्कूलों में एडमिशन के लिए अप्लाई करने का। जो अगला पॉइंट था कि कितने रुपए का आता है एडमिशन फॉर्म, तो मैं आपको बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा एडमिशन फॉर्म के लिए कोई भी चार्ज नहीं किया जाता है, यानी कि जो एडमिशन फॉर्म है फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये ऑनलाइन फॉर्म भरे जाते हैं, तो आपको इसके रजिस्ट्रेशन के लिए कोई भी फीस नहीं देनी होती है। लेकिन यदि आप इसको अपने नियरेस्ट साइबर कैफ़े में जा कर के वहाँ पे भरवाते हैं, क्योंकि बहुत से पेरेंट्स ऐसे हैं कि जो खुद फॉर्म नहीं भर सकते या किसी प्रकार की कोई गलती ना हो जाए फॉर्म भरने में, इसलिए वो साइबर कैफ़े में जाके भरवाते हैं। तो वो डिपेंड करता है कि वो साइबर कैफ़े वाला आपसे कितना चार्ज करता है। यदि आप खुद एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं तो आपके लिए अच्छा है, क्योंकि आपको वहाँ पे कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा। यदि आप साइबर कैफ़े से करवाते हैं तो वहाँ पे आपको साइबर कैफ़े वाला अपने हिसाब से वो चार्ज करेगा। उसके बाद जो अगला पॉइंट था कि स्कूल से कितने डिस्टेंस पर होना चाहिए आपका घर, तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक बात बता दूं कि बहुत से लोगों को ये बात नहीं पता है कि केंद्रीय विद्यालय स्कूल में एडमिशन के लिए सिर्फ आरटी कैटेगरी यानी राइट टू एजुकेशन के जो कैटेगरी है, कोटा है, सिर्फ उसी के लिए ये क्राइटेरिया बनाया गया था, यानी फाइव किलोमीटर डिस्टेंस जो है वो तय किया गया था उनके लिए। अर्बन सिटी में रहते हैं यानी जो सिटी में रहते हैं उनके लिए ये फाइव किलोमीटर रेडियस का जो है डिस्टेंस तय किया गया था। लेकिन जो रूरल एरिया में रहते हैं यानी जो ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं उनके लिए जो ये डिस्टेंस है ये बढ़ा करके आठ किलोमीटर ये डिस्टेंस बढ़ाकर किया हुआ है। तो आपको पता चल गया है कि जो सिटी में रहते हैं, जो अर्बन एरिया में रहते हैं उनके लिए फाइव किलोमीटर है और जो रूरल एरिया है यानी जो ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं उनके लिए आठ किलोमीटर रेडियस तय किया हुआ है कि यानी आठ किलोमीटर के अंदर आपका घर होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप सबको पता चल गया होगा कि आरटी कैटेगरी को छोड़ करके बाकी जितने भी कैटेगरीज होती हैं, चाहे चाहे एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो या एसजीसी हो या कैटेगरी वन टू थ्री फोर five या एमपी कोटा हो, इन सब के लिए कोई क्राइटेरिया नहीं बनाया गया डिस्टेंस को लेकर के। लेकिन इतना पक्का है आपने ध्यान रखना है कि जहां पर आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं वहां पर ही आपका घर होना चाहिए, यानी उसी एरिया में आपका घर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने अप्लाई किसी और सिटी में कर दिया और रहते किसी और सिटी में, तो ऐसा नहीं है। जब आपके बच्चे का नाम लिस्ट में आ जाएगा तो उसके बाद आपको वहाँ पर एड्रेस प्रूफ लगाना पड़ेगा। यदि वहाँ पर आपने किसी अदर स्टेट का अगर आपने या सिटी का लगाया तो वहाँ पर आपके बच्चे का जो है नाम है वो रिजेक्ट हो जाएगा, वहाँ पर उनको एडमिशन नहीं मिलेगा। तो इस बात का पक्का ध्यान रखें कि जिस सिटी में रहते हैं आप, जहाँ पे हैं, वहीं का आप एड्रेस प्रूफ लगाएं, क्योंकि वहीं पर आपका वेरीफाई किया जाएगा, उसके बाद ही आपके बच्चों को एडमिशन दिया जाएगा। सिर्फ आरटी कैटेगरी के लिए आपको बता दूं कि वो फाइव किलोमीटर और जो मैंने आठ किलोमीटर रेडियस का बताया वो वहाँ पर वेरीफाई किया जाता है, क्योंकि ये जो आरटी कैटेगरी थ्रू जो एडमिशन होते हैं इसके लिए क्राइटेरियाज अलग बनाए गए थे। उसके बाद जो लास्ट पॉइंट था मैंने आपको बताया था कि क्या एडमिशन के लिए किसी प्रकार का कोई टेस्ट देना पड़ता है, तो आपको मैं बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय में क्लास फर्स्ट में एडमिशन के लिए किसी भी प्रकार का कोई टेस्ट नहीं देना होता है। ये जो एडमिशन होते हैं ये लॉटरी बेस पे होते हैं, यानी कि जब आप एडमिशन फॉर्म भर देते हैं उसके बाद जो है केंद्रीय विद्यालय स्कूल या केंद्रीय vidyalaya sangathan वो लॉटरी के बेस पर एडमिशन के लिए वो लॉटरी निकालते हैं और जिन जिन के नाम आते हैं उनका वहाँ पर एडमिशन होता है और बाकियों का वेटिंग लिस्ट में रह जाता है। तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई टेस्ट नहीं होता है, सिर्फ आपको एडमिशन फॉर्म भरना होता है। तो दोस्तों जो मैंने ये पॉइंट्स बताए आई होप कि आपको ये सारे क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी किसी पॉइंट में किसी भी प्रकार का डाउट रह गया हो या मुझसे कुछ छूट गया हो, आपको लगता है कि ये मेरे को बताना चाहिए था मैंने नहीं बताया, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, या कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई करके आपके सवालों के जवाब दे दूँगा। और एक और बात आपको बता दूं कि और मैं बहुत सारी केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड वीडियोस लेके आऊँगा, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय के ऊपर टॉपिक्स इतने हैं और इतने सारे उसके क्राइटेरियाज हैं कि एक वीडियो में उसको कवर करना बहुत मुश्किल है। इसलिए मैं डेली एक नई वीडियो बना करके कुछ ना कुछ केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड आपके लिए लेकर आता हूँ, ताकि जब आप अपने बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई करें तो वहाँ पर आप किसी भी प्रकार का कोई गलती ना करें। क्योंकि लास्ट ईयर बहुत से पेरेंट्स ने बहुत सारी गलतियाँ की जिनकी जिनकी वजह से उनका एडमिशन लिस्ट में नाम आने के बाद भी एडमिशन नहीं हो पाया था उनके बच्चों का, तो जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा दुखी हुए थे और मुझे बोले थे सर कोई चांस है क्या, तो मैंने बोला कि कोई चांस नहीं है, क्योंकि आपने फॉर्म भरते टाइम आपने गलती की है, जिसकी वजह से आपके जो बच्चे का नाम है लिस्ट में आने के बाद भी उनका एडमिशन नहीं हुआ है। तो दोस्तों इन सब बातों का ध्यान पक्का रखें और इन सब बातों को कैसे ध्यान रखना है, क्या क्या चीज़ें जो सही है वो करनी है, ये सब मैं आपको अगले अगले जितने वीडियोस बनाऊंगा उन सब में एक एक करके बताऊंगा। तो आप मेरे वीडियो के साथ जुड़े रहें, मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें ताकि आपको सारी अपडेट्स मिलती रहें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।